नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज लेकर आए हैं बहुत ही काम का वीडियो। तो दोस्तों इन दिनों ना बरसात का मौसम है, बरसात के मौसम में छिपकली हमारे घर में बहुत ही देखने को मिलेगा। बेडरूम हो या किचन हो या बाथरूम हो, कहीं भी बहुत सारे किचन सेल्फ पे तो ज़्यादा ही दीवार पे रहते हैं छिपकली। और क्या है कि अगर हमारे खाना अगर थोड़ा सा भी ढक के हम ना रखें तो उसमें मुंह मार दे तो वो खाना जहरीला हो जाता है। तो दोस्तों छिपकली इतना जहरीला जीव होता है कि उससे डर के ही रहते हैं। अगर बच्चे हमारे बेड पे सोए भी रहते हैं, छिपकली दीवार पे रहता है तो बच्चे डर जाते हैं। तो इसके लिए आज दोस्तों एक हम वीडियो बनाए हैं, वीडियो बहुत ही यूज़फुल है, पूरा देखिएगा। तो इसे हम भगाएं कैसे दोस्तों, तो भगाने के लिए बहुत ही काम का टिप्स है दोस्तों। घर के सोल्यूशन से हम आज एक सोल्यूशन बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए प्याज हम लोग सब्जी बनाने के लिए छिलका उतारते हैं या लहसुन, तो उसे फेंका ना कीजिए। इसी से हम बहुत ही बहुत ही बढ़िया सा सोल्यूशन बनाने वाले हैं छिपकली भगाने के लिए। तो यहाँ पे प्याज और लहसुन का छिलका ले लिए हैं और उसमें एक गिलास पानी डाल दिए हैं। पानी डालने के बाद हमें क्या करना है इसे कि चूल्हे पे थोड़ा सा हमें एक उबाल आने तक पका लेना है ताकि इसका जो है कलर चेंज हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मेरा एक उबाल आ गया है और यहाँ पे मेरा बहुत ही बढ़िया सा कलर छोड़ दिया है। तो दोस्तों इसे अब हम छन्नी से छान लेंगे। तो ये मेरा सोल्यूशन जो है बहुत ही बढ़िया सा तैयार हो गया है। तो इसे थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे और उसके बाद एक चीज़ हमें मिलाना है, वो है वाइट कोलगेट। तो इस कोलगेट को हम इसमें सोल्यूशन में मिला देंगे। कोलगेट हमें मिलाना है जितना दोस्तों कि जितना हम लोग दो तीन दिन में धोते हैं, ब्रश करते हैं, उतना हमें कोलगेट मिला देना है। इस तरीके से देखिए कोलगेट मिलाते हैं इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों हमें हमारा सोल्यूशन बनकर हो गया है रेडी। तो इसे हम कैसे यूज करेंगे, कहाँ कहाँ पर यूज करेंगे, तो चलिए बताते हैं। तो यहाँ पे यूज करने के लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा कॉटन ले लिए हैं, रुई जिसे हम लोग बोलते हैं, और इस रुई को डुबो डुबो कर थोड़ा सा हम गोल गोल सा बना लेंगे, गोला इस तरीके से बॉल बना लेंगे गोल गोल से इस तरीके से। तो बनाने के बाद इसे हमें कहाँ कहाँ रखना है, तो दोस्तों चलिए हम इसे रखने किचन में हम इसे रखने वाले हैं, क्योंकि किचन में ही ज़्यादा छिपकलियाँ आती हैं खाने पीने के सामान को देखकर। ये देखिए इस तरीके से चूल्हे के नीचे सेल्फ पे जहाँ तहाँ एक एक करके रख दीजिए, जहाँ पे भी ज़्यादा छिपकलियाँ आती हो जहाँ पे रख दीजिए। और बाकी जो मेरा ये सोल्यूशन बचा है दोस्तों, इसे एक स्प्रे बोतल है तो भर दीजिए। तो मेरे पास तो स्प्रे बोतल नहीं था, तो ये तेल वाला बोतल है, इससे भी अच्छा से स्प्रे हो जाता है। तो यहाँ पे इसमें हम भर देंगे। भरने के बाद इसका ढक्कन लगा के और इसे हम जहाँ कहाँ यूज करेंगे दोस्तों, जहाँ से हमारे घर में छिपकलियाँ ज़्यादा आती हो, जैसा कि खिड़की हो गया इस तरीके से खिड़की से भी, अगर खिड़की हमारे खुले रहते हैं तो खिड़की से भी छिपकलियाँ हमारे घर में घुस जाती हैं। इस तरीके से हमें पूरे खिड़की में छिड़काव कर देना है, क्योंकि दोस्तों प्याज और लहसुन का जो छिलका होता है वो छिपकली के लिए हाइजीनिक होता है। उसका स्मेल, सुगंध उसको जब लगता है तो वो तुरंत ही भाग जाते हैं। तो इस सोल्यूशन को आप लोग भी बना के एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही यूज़फुल ये सोल्यूशन है दोस्तों। इस तरीके से हमारे ये किचन सेल्फ का निचला हिस्सा है तो यहाँ पे भी बहुत छिपकलियाँ रहती है इधर उधर छिपी, जैसे कि हम लोग डराम उराम रखे हैं आटे के लिए, तो सारे छिपे रहती हैं। दरवाजे के पीछे हो या बाथरूम में, कहीं जहाँ से भी छिपकलियाँ आ रही हो, जहाँ पे भी चल रही हो, वहाँ पे छिड़काव कर दीजिए। तो दोस्तों बताइएगा कि आज का यूज़फुल वीडियो कैसा लगा छिपकली भगाने वाला। तो ये सोल्यूशन एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो ज़रा सा भी यूज़फुल लगा हो तो लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों, ताकि हम इसी तरीके से वीडियो आप लोगों के लिए छोटे छोटे से यूज़फुल वीडियो लाती रहूँ। और दोस्तों शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग इसका फ़ायदा उठा रहे हैं तो और कोई भी फ़ायदा उठाएं जिनको ना जानकारी हो वो सब, है ना दोस्तों। तो देखिए हम छिड़की खिड़की के पास इस तरीके से छिड़काव कर दे रहे हैं, गेट के पास छिड़काव कर दे रहे हैं ताकि छिपकलियाँ ना आए। तो मिलते हैं।